नमस्कार दोस्तों, maitri boutique में आज हम आपके लिए फेस्टिवल के अकॉर्डिंग sleeves, ट्राउज़र या फिर salwar के लिए बहुत ही ट्रेंडिंग सा design लेकर आए हैं। इसको बनाना भी बहुत आसान है। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर डबल फोल्ड करके फैब्रिक लिया है। नीचे mohri वाला पोर्शन है सत्रह इंच का, छः इंच हमें mohri तैयार करनी है तो दस से ग्यारह इंच आपको इसको एक्स्ट्रा रख लेना है। sleeves में भी सेम ऐसे ही आपको करना है। इस तरह से आपको अपोजिट डायरेक्शन में बॉक्स प्लेट्स यहाँ पर बनानी है। इनको बनाने के लिए आप इस तरह से कटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। कटर के इस्तेमाल से ये बनाने इनको आसान हो जाता है और ये बिल्कुल जो इक्वल बन करके तैयार होती हैं, छोटी या बड़ी नहीं रहती हैं। तो इस तरह से छोटी छोटी ट्रिक्स का यूज़ करके हम अपनी सिलाई को और भी ज़्यादा परफेक्ट बना सकते हैं। इस तरह से पूरे पोर्शन में हमें प्लेट्स को बना लेना है और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये तैयार हो गई हैं। अब design बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक पोर्शन लेना है। यहाँ पर आप बुकरम, पेस्टिंग कुछ भी ले सकते हैं, जिसकी चौड़ाई रखी है हमने ढाई इंच की। और इस पट्टी को आपको इस तरह से दो से तीन बार फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद इसमें आपको मार्किंग करनी है। यहाँ पर छोड़ दीजिए दो इंच नीचे से, साइड से भी दो इंच छोड़ दीजिए और जो नीचे वाला पोर्शन है इसके बीचों बीच एक निशान लगा दीजिए। इस तरह से हम यहाँ पर ट्रायंगल कटवर्क बनाने वाले हैं। तो कटवर्क को हम एक ही बार में कट कर लेंगे, छोटे छोटे पोर्शन में निशान लगाने की आवश्यकता नहीं है। इसी तरह से पूरा पोर्शन कट करके तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं बिल्कुल इक्वल ये सभी कट करके रेडी हो चुके हैं। अब इनको अटैच करने के लिए हम यूज़ करेंगे इस फैब्रिक पट्टी का, जिसकी चौड़ाई हमने रखी है सिक्स इंच। इसको हमें यहाँ पर रख लेना है कुछ इस तरह से, ऊपर से आधा इंच छोड़ देना है और अच्छे से प्रेस कर लेना है। प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं इसको बीचों बीच से फोल्ड कर दीजिए। फोल्ड करने के बाद इसके एक किनारे से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे और जो भी आपका पूरा पोर्शन है, कटवर्क है, इस पूरे में आपको सिलाई लगा देनी है। ध्यान रखिए दोस्तों, अगर आप सिलाई जो पेस्टिंग वाला हिस्सा है इसके ऊपर से लगा रहे हैं तो इसके ऊपर से लगाएं या फिर नीचे से लगाएं। अगर आप इसके ऊपर से ही लगाते हैं तो शेप आपकी बहुत अच्छी आती है और बहुत ही अच्छे से कटवर्क बन करके तैयार होता है। इस तरह से इस पूरे को हमने सील लिया है। अब जो अंदर वाला हिस्सा है इसको निकाल देना है। बहुत ही थोड़ा थोड़ा पोर्शन आपको इसमें छोड़ना है और बहुत ही छोटे छोटे कट्स भी डाल देने हैं, जिससे बहुत ही अच्छे से निकल करके आ जाएगा। अब इसको हमने ऊपर वाले को तो फोल्ड कर दिया है और जो अंदर है इन सभी को बाहर की तरफ निकाल लीजिए। अच्छे से इनको निकालने के लिए हम यहाँ पर कटर या फिर किसी और नुकीली चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से अब इनको प्रेस कर दे, देखिए कितने अच्छे से सेट हो गए हैं। अब जो ये salwar या बाजू वाला पोर्शन है इसको उल्टा करके रख लीजिए और यहाँ पर इसको अटैच कर दीजिए। सेम उसी तरह से जैसे हम नेक में कॉलर अटैच करते हैं, सेम उसी तरह से हमें इसको भी यहाँ पर अटैच कर देना है।
अब आपको इसको दूसरी तरफ पलट देना है। पलट करके एक और सिलाई लगाएंगे तो ये हमारी सीधी वाली साइड आ जाएगी। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फिनिशिंग यहाँ पर आएगी अगर आप इस तरह से इसको तैयार करते हैं। और दोस्तों अगर आपको इस तरह की salwar बनानी सीखनी है तो ये अफ़गानी salwar टाइप है। इसका पूरा वीडियो हमने डाला हुआ है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसकी कटिंग स्टिचिंग देख सकते हैं। अब हम यहाँ पर एक कॉटन लेस का इस्तेमाल करने वाले हैं इसकी डेकोरेशन के लिए। आपके पास जो भी लेस अवेलेबल है उसको यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। इससे ये झालरनुमा design बन जाएगा और हम बॉटम के लिए यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर ये काफ़ी अच्छा निकल करके आएगा ये design. और नीचे हमने एक पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई आप देख सकते हैं मेज़रमेंट से हमारी पट्टी की जो पेस्ट की हुई है 1.5 इंच है और जिस पट्टी के ऊपर हमने पेस्ट किया है उसकी चौड़ाई है 5 इंच। इसके ऊपर आपने इस तरह से पेस्ट कर लेना है। पेस्ट करने के बाद आपको नीचे वाले हिस्से के साथ अपने design के साथ इसको ज्वाइन करना है। तो जो design है उसको आपको उल्टा करके रख लेना है और यहाँ पर ये पट्टी आपको रख देनी है और सिलाई लगा देनी है। आप चाहे तो सीधे वाली साइड से सिलाई लगाएं या फिर उल्टी वाली साइड से भी सिलाई लगा सकते हैं। इस तरह से ये हमारे इसके साथ ज्वाइन हो जाएगी। अब हमें इसको भी पलट लेना है। पलट करके जो नीचे वाला पोर्शन है इसको कवर करते हुए पूरे फिनिशिंग के साथ बिल्कुल किनारे से होते हुए सिलाई लगा देंगे। तो कुछ इंटरेस्टिंग सा जालीनुमा design ये बन करके तैयार हो जाएगा। कुछ यूनिक सा है, अभी तक शायद आपको ये design ना मिला हो और तो बिल्कुल यूनिक है, इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। और दोस्तों हम साथ में यूज़ कर रहे हैं इस फ्लावर लेस का। ये टोटली ऑप्शनल है, आप इसको लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, नहीं तो design में कुछ और भी लगा सकते हैं या फिर इसको बिल्कुल सिंपल भी आप यहाँ पर छोड़ सकते हैं। नीचे पोंचे में लगाना चाहते हैं तो बहुत ही प्यारी लगती है, फेस्टिवल्स के अकॉर्डिंग बहुत ही सुंदर design बन करके तैयार होता है। आप देख सकते हैं ये पूरा बन करके तैयार हो गया है। अब ऊपर वाले पोर्शन में ये बीड्स हम लगाने वाले हैं। जो प्लेट्स हमने बनाई थी बुक्स प्लेट्स, इन प्लेट्स को आपको इस तरह से पकड़ना है और यहाँ पर दो से तीन बार आपको अच्छे से स्टिच करना है धागे से और बीड्स को यहाँ पर लगा करके दो से तीन बार अच्छे से आपको इसको स्टिच कर लेना है। और लास्ट में एक नोट भी यहाँ पर लगा दीजिए ताकि ये अच्छे से यहीं पर फिक्स हो जाए। इससे आपका जो लुक है एकदम इन्हेंस हो जाएगा। जो नीचे बॉटम वाला पोर्शन है इसकी प्लेट्स यहाँ के salwar में बहुत ही सुंदर आएंगी। देखिए कितना प्यारा लग रहा है बनने के बाद, आप देख सकते हैं। और जो ये प्लेट्स हमारे ऊपर हैं वो ऊपर तक जाएंगी तो बेल्ट्स के साथ बहुत ही अच्छे से ये बन करके तैयार होंगी। दोस्तों फिर से आपको बता रहे हैं, इस तरह की salwar का वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ज़रूर देख लीजिएगा। ना मिले तो हमें कमेंट भी कर सकते हैं। अब इसको आपको इस तरह से फोल्ड करना है। जो भी आपकी mohri है उसके लिए मार्किंग कर लीजिए, जितना भी आपको रेडी करनी है, और ये पूरी फिटिंग आपको लगा देनी है। अगर आप ये sleeves के लिए बना रहे हैं तो इसके ऊपर वाले पोर्शन यानी कि आर्म होल वाले पोर्शन में भी आपको प्लेट्स बनानी होंगी। देखिए इस तरह से बहुत ही सुंदर अमेजिंग सा design तैयार हो चुका है। बहुत कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा मटेरियल की ज़रूरत नहीं है, सिंपल मटेरियल से आए हम इसको तैयार कर सकते हैं।
दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो please like share करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।